बेवफाई किसी भी रिश्ते में दर्द, अविश्वास और असंतोष का कारण बनती है। कई बार पत्नियां अपने पति से बेवफाई करने के पीछे कुछ खास वजहों और भावनात्मक स्थितियों में होती हैं। यह समझना महत्वपूर्ण है कि किसी व्यक्ति के भावनात्मक और मानसिक स्थिति के कई पहलू होते हैं, जिनकी वजह से बेवफाई की स्थिति उत्पन्न होती है। यहाँ कुछ संभावित कारण और भावनाएं बताई गई हैं जो एक बेवफा पत्नी के दिल में हो सकती हैं। एक, भावनात्मक असंतोष और कमी। अक्सर महिलाएं अपने रिश्ते में भावनात्मक संतुष्टि और प्यार की अपेक्षा करती है। जब रिश्ते में भावनात्मक जुड़ाव की कमी होती है या पति समय और ध्यान नहीं दे पाता, तो पत्नी को अकेलापन महसूस होने लगता है। इस स्थिति में वे किसी और के प्रति आकर्षित हो सकती हैं जो उन्हें भावनात्मक रूप से समझता हो। दो, अस्वीकृति और कम आत्मसम्मान। यदि किसी पत्नी को लगातार आलोचना का सामना करना पड़ता है या उसकी भावनाओं और विचारों को महत्व नहीं दिया जाता, तो उसका आत्मसम्मान कम हो सकता है। ऐसा अनुभव उसके भीतर असंतोष उत्पन्न कर सकता है और वह किसी ऐसे व्यक्ति की ओर आकर्षित हो सकती है जो उसकी सराहना करे और उसे स्वीकृति का अनुभव कराए। थ्री, पुरानी अधूरी इच्छाएं या असंतोष। कभी-कभी शादी से पहले की अधूरी इच्छाएं या सपने किसी व्यक्ति के मन में बचे रहते हैं। यदि शादी के बाद भी उन्हें पूरा नहीं किया जा सका, तो वे असंतुष्टि का कारण बन सकते हैं। इस तरह की स्थिति में व्यक्ति किसी बाहरी आकर्षण या सपने की खोज में भटक सकता है। चार, अधिकार और स्वतंत्रता की चाह। कुछ महिलाओं को विवाह में अपनी स्वतंत्रता खोने का एहसास होता है। यदि उन्हें अपनी इच्छाओं और स्वप्नों के अनुसार जीवन जीने की अनुमति नहीं मिलती, तो वे अपनी पहचान और स्वतंत्रता की तलाश में किसी अन्य व्यक्ति की ओर आकर्षित हो सकती हैं। यह बेवफाई के लिए एक भावनात्मक कारण हो सकता है। पाँच, रिश्ते में रोमांच की कमी। विवाह में समय के साथ संबंधों में एक निश्चित तरह की स्थिरता और दिनचर्या आ जाती है। कुछ लोग जिनके जीवन में रोमांच या बदलाव की इच्छा होती है, वे इसे विवाह में पूरा नहीं कर पाते। इस स्थिति में पत्नी के दिल में नए अनुभव और उत्साह की तलाश बढ़ सकती है, जिससे वे किसी अन्य व्यक्ति की ओर आकर्षित हो सकती हैं। सिक्स, समर्पण की कमी। विवाह में दोनों पक्षों से समझ, विश्वास और सहयोग अपेक्षित होता है। यदि पत्नी को यह महसूस होता है कि वह अकेले ही रिश्ते को संभाल रही है और पति उसका समर्थन नहीं कर रहा है, तो वह धीरे-धीरे रिश्ते से दूर हो सकती है। इस दूरी के कारण किसी अन्य व्यक्ति के प्रति भावनात्मक लगाव पैदा हो सकता है।
सात, अतीत के अनुभव और अनसुलझी भावनाएं। कभी-कभी बचपन के अनुभव या पिछले संबंधों की अनसुलझी भावनाएं व्यक्ति के मन में रह जाती हैं, जो उनके वर्तमान रिश्ते को प्रभावित कर सकती हैं। यदि कोई पत्नी किसी पुराने अनुभव के कारण दुखी या निराश है, तो यह भी एक कारण हो सकता है। आठ, समानता और समझ की तलाश। अक्सर शादीशुदा जिंदगी में पति और पत्नी के बीच विचारों और आदर्शों का मेल जरूरी होता है। यदि पत्नी को यह महसूस होता है कि पति उसे नहीं समझता या उसकी सोच से मेल नहीं खाता, तो वह किसी ऐसे व्यक्ति की तलाश कर सकती है जो उसकी भावनाओं को समझता हो। किसी भी रिश्ते में बेवफाई को सुलझाने के लिए सही संवाद, परस्पर समझ और सम्मान आवश्यक होते हैं। किसी भी तरह की बेवफाई से निपटने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि पति-पत्नी एक दूसरे की भावनाओं और आवश्यकताओं को समझें, एक दूसरे से खुलकर बात करें और अपने रिश्ते में संतुलन लाने का प्रयास करें।